अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें। इस गड़ी में लोहिया वाहिनी की राश्ट्रिय अध्यक्ष जंद्र शेखर यादव के अलावा फूलपूर के पूर्वसांसत नागेंद्र पटेल ने भी धर्मेंद्र यादव को जन्म दिन की बधाई दी और उनकी लंबी आईटी काम ना की। साथ ही संबल जिले के सपा जिला द्यक्ष फिरोज खान भी धर्मेंद्र यादव को बधाई देने पहुंचे और केक काटकर धर्मेंद्र यादव का जन्म दिन मनाया। इस मौके पर धर्मेंद्र यादव में कहा कि जन्म दिन के खुशियां मनाना तो सही है लेकिन 2022 में सपाती सरकार बना कर मुझे जन्म दिन का तौफा प्रदेश की आवाम और हमारे समर्थक दें तो मेरी खुशी दोग नी होगी। साथी देश के मौझूदा हालात पर भी चिंता जाहिर करते हुए धर्मेंद्र यादव ने तमाम मुद्दों पर अपनी लाए दी और मौझूदा सरकार को जम कर खरी खोटी सुनाई।